हेलो एक्सपोर्टर्स, export business करना चाहते हैं लेकिन अभी तक डिसाइड नहीं कर पाए हैं किस प्रोडक्ट का एक्सपोर्ट करें, किस प्रोडक्ट को हम India से इजीली सोर्स करके दुनिया भर में एक्सपोर्ट करके डॉलर्स में पैसा कमाएं। तो दोस्तों, अगर आप कंफ्यूज हैं अपने प्रोडक्ट सिलेक्शन को लेकर, काफ़ी टाइम हो चुका है export business करने के बारे में सिर्फ सोचते रहते हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं, तो ये वीडियो आज आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। आज मैं आपको बताने वाला हूं एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में जिसे आप इजीली India से एक्सपोर्ट कर सकते हैं और काफ़ी तगड़ा प्रॉफिट यहां कमा सकते हैं। जी हां, मैं बात कर रहा हूं नेचुरल हनी के बारे में। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि नेचुरल हनी किन कंट्रीज में जाता है और कैसे आप एक्सपोर्ट करके प्रॉफिट कमा सकते हैं वो भी डॉलर्स में, तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। मैं तुषार गुप्ता स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल exim vidya पर, जिसके माध्यम से हम आपकी हेल्प करते हैं आपके export-import business को सेटअप करने में, ग्रो करने में और लीगल कंप्लायंसेज में। चलिए चलते हैं आगे और जानते हैं नेचुरल हनी को एक्सपोर्ट करने की पूरी प्रोसेस। दोस्तों, अगर आप नेचुरल हनी एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो उससे पहले समझिए एग्जिस्टिंग मार्केट क्या कहती है, एग्जिस्टिंग इंडस्ट्री क्या है, उसके अभी के हालात क्या हैं। तो देखिए, अगर मैं नेचुरल हनी की बात करूं तो हम लोग दुनिया के लार्जेस्ट एक्सपोर्टर हैं नेचुरल हनी एक्सपोर्ट में। ऑलरेडी India से काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में नेचुरल हनी एक्सपोर्ट हो रहा है, तो आप भी शुरू कर सकते हैं। उसके अलावा हम लोग ऑलरेडी 83 कंट्रीज में एक्सपोर्ट कर रहे हैं। जो हमारे पास नेचुरल हनी का प्रोडक्शन है वो ज़्यादातर हम इन 83 कंट्रीज के अंदर एक्सपोर्ट करते हैं। तो आपके पास जो मार्केट है 83 कंट्रीज का मार्केट है, तो आप समझ सकते हैं कितनी बड़ी क्वांटिटी में आप यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हैं इस नेचुरल हनी का। उसके अलावा दोस्तों, अगर फाइनेंशियल ईयर 22-23 की यहां पर बात की जाए तो 1622 करोड़ के आसपास का हम लोगों ने एक्सपोर्ट किया है, तो काफी अच्छा एक्सपोर्ट है इस नेचुरल हनी का। अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो इतनी बड़ी मार्केट आपको ऑलरेडी मिल रही है, इस मार्केट से आपको अपना शेयर निकालना है। उसके अलावा दोस्तों, करीब 50% का जो हमारा प्रोडक्शन है वो हम ओवरसीज एक्सपोर्ट कर देते हैं, यानी कि हमारे टोटल प्रोडक्शन का 50% हम लोग एक्सपोर्ट कर रहे हैं ऑलरेडी। तो दोस्तों, यहाँ पर काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपके export business के लिए अगर आप नेचुरल हनी का एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो। दोस्तों, एग्जिस्टिंग इंडस्ट्री समझने के बाद आइए समझते हैं इसकी कौन-कौन सी वैरायटी है जो ज़्यादातर एक्सपोर्ट की जाती है, जिसमें आपको काम करना काफ़ी इजी हो जाएगा। आप एक बार इन वैरायटीज़ को समझ लीजिए, जिसमें एक मस्टर्ड हनी करके वैरायटी है जिसे ऑलरेडी India से काफ़ी अच्छी एक्सपोर्टिंग की रही, जा रही है। उसके अलावा सनफ्लावर हनी करके एक वैरायटी है, इसे आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं मार्केट से लेके।
मल्टी फ्लोरा हिमालयन हनी है, ये एक्सपोर्ट काफ़ी की जाती है। उसके अलावा दोस्तों वाइल्ड फ्लोरा हनी है, तो ये टोटल वेराइटीज़ हैं इसकी, और काफ़ी वेराइटीज़ हैं, लेकिन जो मेजरली एक्सपोर्ट किया जाता है इन वेराइटीज़ में किया जाता है, जिसमें mustard honey, sunflower honey, multiflora Himalayan honey और वाइल्ड फ्लोरा हनी। तो आप भी इन वेराइटीज़ के साथ नेचुरल हनी का export business शुरू कर सकते हैं। चलते हैं आगे। दोस्तों एग्जिस्टिंग इंडस्ट्री समझ ली हमने, समझा कौन कौन सी वैरायटीज ऑलरेडी एक्सपोर्ट हो रही हैं, लेकिन मन में क्वेश्चन आता है कि सर बायर किस कंट्री में मिलेंगे? 200 कंट्रीज हैं, सभी में तो हम बायर नहीं ढूंढ सकते, तो हमें बताइए बायर किन कंट्रीज में आपको मिलेंगे। तो दोस्तों ये रहे वो कंट्रीज जहां पर ऑलरेडी नेचुरल हनी एक्सपोर्ट किया जा रहा है। तो अगर इन कंट्रीज की बात करूं, आप यूएसए में एक्सपोर्ट कर सकते हैं, यूनाइटेड अरब अमीरात में एक्सपोर्ट कर सकते हैं, यूएई में एक्सपोर्ट कर सकते हैं, उसके अलावा सऊदी अरेबिया में आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं, लीबिया में आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं और कनाडा में आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो ये टॉप फाइव कंट्रीज हैं जहां पर आप इस नेचुरल हनी को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। इन कंट्रीज में आप अपने नेचुरल हनी के लिए बायर फाइंड कर सकते हैं। दोस्तों दोस्तों जितना जरूरी बायर फाइंड करना है उतना ही जरूरी है सोर्सिंग के लिए अरेंजमेंट करना। आपके पास अगर ऑर्डर आ गया तो उस ऑर्डर को आप कंप्लीट कहां से करोगे? ज़्यादातर जो कस्टमर खराब होते हैं इंटरनेशनल मार्केट में वो सोर्सिंग की वजह से होते हैं। आप टाइम पे सोर्स नहीं कर पाए, जो प्रोडक्ट बोला वो नहीं मिला, तो यहाँ पर आपको अपनी सोर्सिंग स्ट्रॉन्ग करनी होगी। अगर आप नेचुरल हनी की सोर्सिंग करना चाहते हैं तो दोस्तों ये आपको उत्तर प्रदेश में मिलेगा, जो टोटल जो हमारे प्रोडक्शन है उसका 30 परसेंट उत्तर प्रदेश में होता है। तो आप यूपी में इसके जो मैन्युफैक्चरर हैं वो आप देख सकते हैं। उसके अलावा महाराष्ट्र में आप देख सकते हो जहां पर इनकी पैदावार बहुत ज़्यादा है, 20 कॉलोनीज काफ़ी हैं यूपी और महाराष्ट्र में। और भी हमारे साउथ की तरफ, नॉर्थ ईस्ट की तरफ हमारे स्टेट्स हैं, वहाँ पर भी आपको इजीली मिल जाएगा। बट इन दोनों स्टेट्स में थोड़ा ज़्यादा जो हनी का जो प्रोडक्शन है, हनी को जो मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, पालते हैं, वो बहुत ज़्यादा काफ़ी लोग हैं, तो यहाँ से आप इसकी सोर्सिंग कर सकते हैं। अगर ये वीडियो देख के आपके माइंड में भी क्लिक हुआ है कि चलिए नेचुरल हनी के बारे में भी थोड़ा सा रिसर्च कर लेते हैं, तो आपको रिसर्च करने के लिए इसके एचएस कोड की रिक्वायरमेंट होगी। अब ये एचएस कोड क्या है? किसी भी प्रोडक्ट को आइडेंटिफाइड करने के लिए कोड होता है जिससे उस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी मिलती है। तो यहां पर ये एचएस कोड इसका जो रहने वाला है वो रहने वाला है zero four zero nine double zero double zero, zero four zero nine double zero double zero. तो इस एचएस कोड के थ्रू आप फर्दर नेचुरल हनी के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, पूरी जानकारी ले सकते हैं और इसके बारे में और फर्दर आगे रिसर्च कर सकते हैं। दोस्तों गवर्नमेंट भी यहाँ पर आपकी काफ़ी हेल्प करने वाली है। अगर आप नेचुरल हनी एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो जो हमारी ऑलरेडी एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल्स हैं वो भी काफ़ी हेल्प करती हैं आपको इस नेचुरल हनी के एक्सपोर्ट करने की प्रोसेस में। तो यहाँ पर जो आपकी हेल्प की रिक्वायरमेंट पड़ने वाली है वो आप एपिडा के थ्रू ले सकते हैं। एपिडा हमारी एक एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल है जो export-import में हमारी हेल्प करती है। तो आप एपिडा पर जाकर विजिट कर सकते हैं, जिसकी डोमेन नेम है W W W dot APEDA dot G O V dot in. तो इस वेबसाइट पर जाकर आप फर्दर पूरी रिसर्च कर सकते हैं नेचुरल हनी के बारे में। तो दोस्तों आई होप कि आपको आज एक प्रोडक्ट के बारे में तो एटलीस्ट कुछ इन्फॉर्मेशन मिली है। अगर आप भी चाहते हैं अपने export business को बढ़ाना, ग्रो करना और नहीं शुरू कर पा रहे, तो दोस्तों किसी एक प्रोडक्ट के साथ अपना export business शुरू कीजिए। आगे आगे आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन पहला कदम जरूर उठाइए। अगर आप भी एग्जीक्यूट नहीं कर पा रहे हैं, सिर्फ सोच रहे हैं, तो अगर आपको कोई हेल्प की रिक्वायरमेंट है तो नीचे कमेंट में बता सकते हैं। उसके अलावा हमें कॉल कर सकते हैं। अगर आप भी प्रैक्टिकल export-import business सीख के अपना टाइम सेव करके जल्दी ग्रो करना चाहते हैं तो हमारा ट्रेनिंग प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें हम आपको पूरा export-import business सिखाते हैं पूरा हैंड होल्डिंग सपोर्ट के साथ। तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, शुक्रिया।